Hello everyone, welcome back to the channel Last Minute Revision with RSM and here I am back with another video. So आज हम डिस्कस करेंगे about foreign currency transactions and the topic is foreign exchange और उसमें से कुछ छोटे-छोटे टॉपिक्स के बारे में हम डिस्कस करने वाले हैं और किस तरीके से ये चैप्टर्स के क्वेश्चंस आपको पूछे जाएंगे उसके ऊपर डिस्कस करेंगे ताकि एक ओवरऑल क्लियर व्यू आपको आ जाए एंड आप अपने प्रिपरेशंस को सही तरीके से बढ़ा पाओ। तो अगर हम Foreign Currency ट्रांजैक्शंस की बात करें तो उसमें दो टाइप के पॉइंट्स है। एक तो आपका है इंपोर्ट और दूसरा लेवल है आपका एक्सपोर्ट। अगर हम इंपोर्ट के लेवल्स की बात करें तो इंपोर्ट के लेवल्स के क्वेश्चंस यूनिवर्सिटी में बहुत बार पूछे जाते हैं, तो इंपोर्ट के क्वेश्चंस के ऊपर ज्यादा से ज्यादा फोकस करें और एक्सपोर्ट के क्वेश्चंस इंपोर्ट का एग्जैक्टली ऑपोजिट कंसेप्ट होता है। तो बहुत सारे कमेंट्स मुझे मिल रहे थे कि Foreign Currency ट्रांजैक्शंस में वैल्यूएशन के ऊपर आपको प्रॉब्लम्स है, तो हम अभी क्या करने वाले हैं, छोटे-छोटे वीडियोस में आपको बना के देने वाला हूं, जो वीडियोस आपको रिविजन्स करने के लिए हेल्प होने वाले हैं और इस वीडियोस के बेसिस पे आपके कंसेप्ट्स भी रिवाइज हो जाएंगे। तो आज के सेशन में हम डिस्कस करेंगे अबाउट कि इंपोर्ट में वैल्यूएशंस कैसा करते हैं और सिमिलरली अगले सेशन में हम डिस्कस करेंगे अबाउट एक्सपोर्ट में वैल्यूएशन कैसा करते हैं। तो आज हम डिस्कस करेंगे इंपोर्ट में जो फर्स्ट एंट्री होती है वो क्या होती है और इंपोर्ट में जो वैल्यूएशन होता है वो क्या होता है और कैसे किया जाता है। प्रैक्टिकल एग्जाम्पल लेके बताता हूं, तो लास्ट तक बने रहे और ये एग्जाम्पल को अपने बुक्स में नोट डाउन करके रखे। और अगर आपको ये एग्जाम्पल क्लियर होता है, इससे आपके कंसेप्ट्स रिवाइज होते हैं, तो इस वीडियो को आप लाइक करना ना भूले और चैनल को सब्सक्राइब कर ले ताकि ऐसे ही last minute revision videos आपको चैनल पे टाइमली बेसिस पे मिलते रहेंगे। तो चलते हैं स्क्रीन पे एंड then start करते हैं अबाउट लर्निंग कि किस तरीके से हमको इंपोर्ट में पॉइंट्स को मैच करना है। अगर हम इंपोर्ट के बारे में बात करें तो यूजुअली इंपोर्ट में सबसे पहली चीज आपको बेसिक क्या याद रखनी है, वो बेसिक चीज ये आपको याद रखनी है कि इंपोर्ट में वी आर पेइंग कैश। इसका मतलब हमेशा बैंक अकाउंट जो है वो आपका क्रेडिट होगा because we are paying cash. तो हमको इंपोर्ट में सबसे पहली चीज क्या याद रखनी है कि बैंक अकाउंट जो आपका वो क्रेडिट होने वाला है बिकॉज पैसा आपसे जाएगा। ठीक है, इंपोर्ट में एक रूल बताता हूँ, वो रूल आप अपने पास नोट डाउन करके रखें। इंपोर्ट का रूल क्या कहता है? इंपोर्ट का रूल कहता है कि अगर आपका रेट, अगर आपका रेट जो है वो अगर बढ़ेगा तो हमें होगा लॉस बिकॉज हम पैसा देने वाले हैं। अगर आपका रेट बढ़ेगा तो हमें होगा लॉस, और अगर लॉस होता है तो रूल कहता है एफईएफ अकाउंट डेबिट होगा। बहुत ही सिंपल कंसेप्ट है, ध्यान से इस कंसेप्ट को सीख लेना ताकि कोई भी पॉइंट आपको जो है वो प्रॉब्लमेटिक नहीं जाए। अगर हमारा इंपोर्ट में रेट बढ़ेगा तो हमें लॉस होगा, और अगर हमारा इंपोर्ट में रेट कम होगा तो हमें क्या होगा, हमें प्रॉफिट होगा, और उस केस में एफईएफ अकाउंट जो है वो आपका क्रेडिट होगा। दूसरी एक चीज़ आपको हमेशा याद रखनी है कि वैल्यूएशन की एंट्री हम एक्सपोर्ट में करें या फिर इंपोर्ट में करें, वैल्यूएशन की एंट्री में कभी भी बैंक अकाउंट नाम का पॉइंट नहीं आएगा। ये आपको याद रखना है कि कभी भी बैंक अकाउंट हमारे वैल्यूएशन के एंट्री में नहीं आता है। ठीक है, बहुत ही सिंपल है। तो अभी हम डिस्कस कर लेते हैं कि वैल्यूएशन में एंट्रीज क्या हो सकती है। तो सिंपल रूल है, अगर आपको वैल्यूएशन के एंट्री करते वक्त अगर प्रॉफिट दिखा तो आपकी एंट्री क्या बनेगी, आपकी एंट्री बनेगी जो पार्टी है जिसका हम नाम लिखने वाले हैं, पार्टीज अकाउंट डेबिट। पार्टीज मतलब जो भी पर्सन है उसका नाम लिखेंगे हम, तो parties account debit to FEF account. ये आपका प्रॉफिट में एंट्री होगा जब आप वैल्यूएशन करेंगे। और अगर, अगर आपका लॉस है तो अगर आपका लॉस है तो आपकी एंट्री उल्टी बनेगी। क्या बनेगी, FEF account debit to parties account. ठीक है, ये बेस आई थिंक आपको समझ में आया गया होगा कि एग्जैक्टली इसका बेस कहना क्या चाहता है हमको। तो काफी सिंपल रूल है कि जो आपको ध्यान रखना है कि एक ही रूल याद रख के चले कि whenever there is profit FEF account will be credited, whenever there is loss FEF account will be debited. ये बेस है और ये अगर आपको समझ में आ गया तो अभी बहुत सारी चीज़ें आपकी और क्लियर होने वाली है। तो ध्यान से समझे अभी इस चीज़ को मैं क्या कर रहा हूँ अभी। तो अगर हम ये, ये पॉइंट्स को ध्यान से देखें तो इससे हमारे, अ, दो पॉइंट्स क्लियर हो रहे हैं। One is about profit loss and another कि वैल्यूएशन के एंट्री में आपको क्या करना है, वैल्यूएशन के एंट्री में आपको बैंक अकाउंट जो है वो बिल्कुल भी नहीं लिखना है। अभी मैं पूरा इरेज करता हूँ एंड then मैं आपको पूरा सा एक एग्जांपल लेके हम समझेंगे कि वैल्यूएशन एक्चुअली होता कैसे है और वैल्यूएशन में क्या-क्या चीज़ों को आपको फोकस जो है वो करना है। तो let me, uh, do this and then we can go with the points ताकि आपको एग्जैक्टली पता चले वैल्यूएशन कैसे हमको करना है। चलो अभी शुरू करते हैं, ध्यान से देखना। अगर हम सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट देखें तो वैल्यूएशन पहले, वैल्यूएशन कब होता है? वैल्यूएशन सबसे पहले तो वैल्यूएशन होता है ईयर एंड को, मतलब थर्टी फर्स्ट मार्च को। वैल्यूएशन हमारा थर्टी फर्स्ट मार्च को होगा। और वैल्यूएशन कौन से अमाउंट पे होगा? वैल्यूएशन हमारा होगा पेंडिंग इंस्टॉलमेंट पे। तो जो भी आपके इंस्टॉलमेंट पेंडिंग होंगे वो इंस्टॉलमेंट पे आपका वैल्यूएशन होगा। तो एग्जाम्पल लेते हैं, जैसे आप इंस्टॉलमेंट पे कर रहे हो हर साल बीस हज़ार डॉलर, और बीस हज़ार डॉलर आप इंस्टॉलमेंट पे कर रहे हो जनवरी में, बीस हज़ार डॉलर आप इंस्टॉलमेंट पे कर रहे हो फरवरी में, बीस हज़ार डॉलर आप इंस्टॉलमेंट पेमेंट कर रहे हो आ, मार्च में। ये जनवरी लिख दिया, ये फरवरी लिख दिया, ये मार्च लिख दिया, और बीस हज़ार डॉलर आप पेमेंट कर रहे हो अप्रैल में। ठीक है, बहुत ही सिंपल है। और आपने टोटल एट्टी थाउजेंड डॉलर के गुड्स जो है वो इंपोर्ट किए हैं। अभी एट्टी थाउजेंड के लिए you are paying four installments, twenty thousand first Jan, twenty thousand January, twenty thousand February, twenty thousand March and twenty thousand April. अभी आपको दूसरी चीज़ याद रखनी है, हमेशा आपको एक बेस याद रखना है कि थर्टी फर्स्ट मार्च जब आता है तब हम दो एंट्रीज करते हैं, भले इंपोर्ट रहे या एक्सपोर्ट रहे। पहली एंट्री हम कौन सी करते हैं? पहली एंट्री हम करते हैं वैल्यूएशन की, एंड सेकेंड एंट्री कौन सी करते हैं? सेकेंड एंट्री हम क्लोजिंग की एंट्री करते हैं। देखो अभी कैसे करना है आपको, तो काफ़ी सिंपल है। सबसे पहली चीज़ आपको ध्यान रखनी है कि वैल्यूएशन कैसे होता है। तो एक एग्जांपल ले रहे हैं, जैसे अभी मैंने देखा कि आप ट्वेंटी थाउजेंड डॉलर आपका अप्रैल महीने का था, बाकी सब तो आपके थर्टी फर्स्ट मार्च के पहले ही जा रहे थे। तो अप्रैल का जो ट्वेंटी थाउजेंड डॉलर है उसका हमको वैल्यूएशन करना पड़ेगा। अभी हम एक एग्जांपल लेते हैं, समझो आपका बेस रेट जो है वो ट्वेंटी, बेस रेट जो है वो हमारा है सिक्सटी रुपीज़, और थर्टी फर्स्ट मार्च का जो रेट है, थर्टी फर्स्ट मार्च का जो रेट है वो है सिक्सटी टू रुपीज़। एक एग्जाम्पल ले रहा हूँ, रेट्स तो बदलते रहेंगे, कंसेप्ट यही रहेगा। तो हमें याद क्या रखना है, हमको बेस रेट देखना है और, अ, हमारा थर्टी फर्स्ट मार्च का रेट देखना है। और हमने देखा कि हमारा इंपोर्ट जो है और उस इंपोर्ट में पार्टी का नाम है समझो बी लिमिटेड, ठीक है, बी लिमिटेड हमने नाम ले लिया, वैसे बहुत सारे नाम आ सकते हैं। अभी मैंने आपको एक बेस बताया था कि इंपोर्ट में जब हम वैल्यूएशन करते हैं तब हमें हमेशा बैंक अकाउंट नहीं लिखना है, ये मेरा बेस था। तो अभी हम लोग देखते हैं, देखो रेट क्या था हमारा, सिक्सटी था, ये बेस रेट है सिक्सटी, और थर्टी फर्स्ट मार्च का रेट क्या है आपका सिक्सटी टू है। तो अगर आप सिक्सटी को सिक्सटी टू से कंपेयर करेंगे तो क्या दिख रहा है आपको, रेट बढ़ गया। और अब भी मैंने आपको रूल क्या बताया था, इंपोर्ट में जब रेट बढ़ता है तब हमें लॉस होता है, और इस चैप्टर का रूल कहता है लॉस होगा तो F E F debit, import में जब रेट कम होता है तब हमें क्या होता है, प्रॉफिट होता है। उस केस में क्या होगा आपका F E F account credit. तो अगर आप यहाँ पे देखें तो सिक्सटी और सिक्सटी टू का डिफरेंस कितना है, दो, और टू रुपीज़ का रेट बढ़ गया। रेट बढ़ गया का मतलब क्या हुआ कि आपको लॉस हुआ। तो आप अभी लॉस होगा तो एफ ई एफ डेबिट होगा, तो वैल्यूएशन की एंट्री आप क्या करोगे, F E F account debit टू पार्टी का नाम, what is the name of the party? Name of the party is B limited. और अमाउंट कैसे ढूंढेंगे हम? जितनी भी इंस्टॉलमेंट आपकी थर्टी फर्स्ट मार्च के बाद पेंडिंग है, बीस हज़ार डॉलर मल्टीप्लाइड बाय सिक्सटी और सिक्सटी टू का डिफरेंस कितना, दो, तो ट्वेंटी थाउजेंड इंटू टू करेंगे तो आपके जर्नल एंट्री का अमाउंट आ जाएगा forty thousand, forty thousand debit side, forty thousand credit side. I hope कि आपको ये वैल्यूएशन का कंसेप्ट जो है वो अभी क्लियर हुआ रहेगा। इसमें हमने इंपोर्ट में कैसे वैल्यूएशन करना है वो सीख लिया, तो अगले सेशन में हम एक्सपोर्ट में कैसे वैल्यूएशन करना है उसको रिवाइज कर लेंगे। तो ये आपको इनिशिएटिव कैसे लगा मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताएं, और पहली बार चैनल पे आए हो तो सब्सक्राइब कर ले, बिकॉज ऐसे ही आपको last minute revision वीडियोस आपको इस चैनल पे मिलते रहेंगे। Thank you very much, bye bye, take care.